Hello students, welcome back to PrepON. चलिए आज के Current Affairs करते हैं, कुछ हिंदू से, कुछ एक्सप्रेस से, कुछ लाइव मिंट से। Second December, certain important topics of current affairs. आज के टॉपिक क्या है? हिंदू से एक आर्टिकल लिया है, laying the ground to delegitimise the Supreme Court. जो सुप्रीम कोर्ट और सरकार के बीच में एक छोटी सी बहस छिड़ी हुई है, लॉ मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दे दिया है, उसको लेके एक छोटा सा आर्टिकल है। जी ट्वेंटी को लेके इंडिया टेक्स द लीड, उसमें जी ट्वेंटी के ऊपर जो थिंक टैंक है उसने सुझाव क्या दिए हैं वो है incentives to ship building industry. Bharat में शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री को इंफ्रा का दर्जा दिया जा सकता है ताकि भारत में शिप्स ज़्यादा बने। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि जैसे प्रोजेक्ट टाइगर होता है, क्या प्रोजेक्ट जीआईबी शुरू कर सकते हैं। और कुछ थोड़ा बहुत इंडिया कोलिंग एक्शन प्लान के बारे में छोटी सी न्यूज़। पहला है सुप्रीम कोर्ट और सरकार के बीच की जो जद्दोजहद चल रही है, लॉ मिनिस्टर ने कुछ बोल दिया है कोर्ट को लेके। बेसिकली कोर्ट और सरकार के बीच की लड़ाई जजेस के अपॉइंटमेंट को लेके ज़्यादा है। सरकार हमेशा ऐसी कोर्ट्स चाहती हैं जो उनके हिसाब से काम करे या उनका पॉलिटिकल मोटिव पूरा होना चाहिए। इन जनरल ऐसा कहा जा सकता है, लेकिन जुडिशरी इंडिपेंडेंस और जुडिशरी को ज़्यादा अहमियत देती है और ये इन जनरल सभी जगह होता है। एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के बीच में एक जद्दोजहद चलती रहती है और भारत में ख़ास तौर पे कोलेजियम सिस्टम को लेके प्रॉब्लम ज़्यादा है, उसके बारे में है। तो उसके बारे में जो बेसिक इशू है वो मैं आपको बता देता हूँ। कोलेजियम सिस्टम के बारे में बात कर लेते हैं। आर्टिकल 124 का जो क्लॉज 2 है उसमें राष्ट्रपति को सुप्रीम कोर्ट के जज को अपॉइंट करने की संवैधानिक पावर मिली हुई है, लेकिन राष्ट्रपति खुद अपॉइंट नहीं करेंगे, उनको सुझाव देता है सुप्रीम कोर्ट कोलेजियम। जो कोलेजियम कहता है वो राष्ट्रपति को मानना पड़ता है। अब ये इशू शुरू से चली आ रही है और पहली बार इस पे एसपी गुप्ता केस उन्नीस सौ इक्यासी और उन्नीस सौ बयासी में कुछ सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जब भी राष्ट्रपति कंसल्ट करेंगे सीजीआई को तो जो राष्ट्रपति तय करेंगे, मतलब प्राइमेसी सरकार की व्यू पॉइंट की ज़्यादा होगी। एसपी गुप्ता केस, जिसे फर्स्ट जजेस केस भी कह देते हैं, वहाँ तो ये बोला गया था। आगे चल के फिर ये केस हुआ तो Supreme Court advocates on record association work का केस आया, जिसे सेकंड जजेस केस कह देते हैं। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा राष्ट्रपति को, मतलब सरकार को कंसल्ट तो करना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट से, सीजीआई से करना पड़ेगा, पर सीजीआई की ओपिनियन एक व्यक्ति विशेष की ओपिनियन नहीं है, वो एक संस्थागत ओपिनियन होनी चाहिए। तो it should be with multiplicity of जजेस, मतलब सीजीआई अलोन नहीं देंगे अपनी राय, उनके साथ और जजेस भी होंगे। इस तरीके से कोलेजियम सिस्टम का जन्म हो गया।
यहाँ पर बोला गया कि जो कोलेजियम कहेगा वो राष्ट्रपति को मानना पड़ेगा। सेकंड जजेस केस में ये बोला गया जो राष्ट्रपति को कोलेजियम बोलेगा वो मानना पड़ेगा, राष्ट्रपति एक बार वापस भेज सकते हैं, अगर कोलेजियम वही राय रीइटरेट करता है तो राष्ट्रपति को मानना पड़ेगा। आगे चल के प्रॉब्लम बढ़ती गई तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में आर्टिकल 143 में राष्ट्रपति के पास पावर होती है कि वो किसी मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट से राय मांग सकते हैं, तो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस दे दिया गया। राष्ट्रपति ने एक एडवाइस मांग ली सुप्रीम कोर्ट से 1998 में, तो बन गया थर्ड जजेस केस, जिसमें एडवाइजरी ओपिनियन ले ली गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कोलेजियम में पाँच जजेस होने चाहिए, एक तो सीजीआई होंगे, उनके नीचे सुप्रीम कोर्ट के जो चार सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं ये अपनी राय देंगे और जो राय ये देंगे वही राय ज़रूरी हो जाएगी। कम से कम दो जजेस की राय सीजीआई से मैच करनी ज़रूरी है, अगर ऐसा नहीं है तो राय नहीं मानी जाएगी। इस तरीके से कोलेजियम सिस्टम का डेवलपमेंट हो गया। अब कोलेजियम सिस्टम में तो सब जजेस ही होते हैं और बात ये निकल के आती है कि जजेस खुद ही अपने जजेस को अपॉइंट कर लेते हैं। जुडिशरी ने एक तरीके से एक मोनोपोली बना रखी है जजेस में के अपॉइंटमेंट में सरकार का बिल्कुल भी दखल नहीं होता है। बस नाम मात्र के लिए संविधान में लिखा है कि राष्ट्रपति के नाम से अपॉइंटमेंट होना है तो अपॉइंटमेंट कर दिया जाता है। ये सिस्टम ओपेक है, ट्रांसपेरेंट नहीं है, जबकि डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक सिस्टम में स्टेक होल्डर्स की राय होनी ज़रूरी है। ये जद्दोजहद चलती रही। इसी के तहत फिर आगे चल के संविधान में चेंज हुआ, नाइन्टी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट पास किया गया, जिसमें आर्टिकल 124 में clause A, clause B, clause C add कर दिए गए, जिसके तहत नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स कमीशन की बात बनाई गई, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस के साथ साथ सरकार ने अपना law minister, union law minister भी हुआ करेंगे, एक एमिनेंट जूरिस्ट भी होगा, मतलब छः लोग हो जाया करेंगे। वहाँ पर कम से कम ये हुआ कि एग्जीक्यूटिव का एलिमेंट भी सुप्रीम कोर्ट के जजेस के अपॉइंटमेंट, हाई कोर्ट जजेस के अपॉइंटमेंट, ट्रांसफ़र में उनकी राय ली जाएगी। अब ये बात निकल के आने लगी। जब ये बात निकल के आई तो ये चैलेंज हो गया सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ने इसको खारिज कर दिया, कहा this particular by including themselves into the system of appointment of जजेस द सरकार somehow is trying, you can say अपना दखल देना चाहती है, जिससे सुप्रीम कोर्ट की जो इंडिपेंडेंस है वो अफेक्ट uh, होती है। It is part of basic structure. Supreme court ने इस एनजेएसी वाले सिस्टम को खारिज कर दिया और कॉलेज और ये बोला सरकार को कि जो मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर है, एमओपी एक ऐसा एग्रीमेंट है सरकार सुप्रीम कोर्ट के बीच में जो जिसके तहत अपॉइंटमेंट की प्रक्रिया को डिसाइड किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा जहाँ तक ट्रांसपेरेंसी की बात है, हम एमओपी पे सरकार के साथ बैठ बात करने को तैयार है, ताकि ट्रांसपेरेंसी आ जाए। कोर्ट खुद भी कहता है कि ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, ओपेक नहीं रखना चाहता, ओपे, ओपेसिटी का ब्लेम भी नहीं लेना चाहता, बट एमओपी पे सरकार और सुप्रीम कोर्ट के बीच में कोई विशेष डेवलपमेंट नहीं हो पाया है। तो ये इशू चलती है। यहाँ पर अभी हाल फिलहाल में क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने कुछ रिकमेंडेशन दी और सरकार ने रिकमेंडेशन को नहीं माना। सरकार के पास सुप्रीम कोर्ट कहता है एमओपी में कम से कम एक टाइम क्लॉज तो हो कि जब कोलेजियम अपनी राय दे देता है उसके इतने दिनों के अंदर सरकार को अपनी राय देनी पड़ेगी। वो हाँ कहती है ना कहती है। सरकार के पास इकलौता क्लॉज है कि कोई, चूंकि कोई टाइम क्लॉज मेंशन नहीं है इस सिस्टम में, तो सरकार रिकमेंडेशन आने के बाद लंबे समय तक बैठी रहती है रिकमेंडेशंस पर। ऐसे में क्या होता है, जिन जजेस का रिकमेंडेशन होता है कि उनको हाई कोर्ट के जजेस को सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंट कर दिया जाए, तो उनका अपॉइंटमेंट रुका रहता है, जिससे जब वो अपॉइंट होते हैं, मान लीजिए दो साल बाद अपॉइंट होते हैं, तो उनकी सीनियरिटी चली जाती है और यहाँ पर सरकार अपना रोल प्ले कर देती है। तो बेसिकली ये जो टसल चली आ रही है, एक लंबी लड़ाई है, कई पहलुओं पे होती है, फिलहाल ये सुप्रीम कोर्ट के जजेस के अपॉइंटमेंट को लेके होती है, उसके बारे में पूरा आर्टिकल है, मैंने आपको जस्ट बता दिया है। ऑथर का ये कहना है कि जिस तरीके से स्टेटमेंट दिया है लॉ मिनिस्टर ने, ये it is not something good, ये सही नहीं है और दोनों पक्षों को बैठ के एक बीच का रास्ता निकालना बहुत ज़रूरी है। लोगों का ट्रस्ट भी इस तरीके से सिस्टम में डिक्लाइन होता है, जो कि डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग के लिए सही नहीं होता है। जुडिशरी की इमेज सही बनी रहे, उस पर सरकार अगर टिप्पणियां करेगी तो लोग भी उसकी टेरिटरी को, उसके सिस्टम को आ, कम आंकना शुरू कर देंगे, जो अच्छी फंक्शनिंग के लिए सही नहीं है। उस पर आर्टिकल। अगला आर्टिकल जी ट्वेंटी पे है, ये इंडियन एक्सप्रेस का एडिटोरियल है और एक और भी आया है, एक्सप्रेस का ही है। इन दोनों को देख लेते हैं, इनका मैं जस्ट आपको बता रहा हूँ। It is a big article of Indian Express. इसमें देखिए, इसमें जो आर्टिकल है उसका लॉजिक ये है कि जी ट्वेंटी जो होता है, जी ट्वेंटी के साथ काम करती है एक थिंक टैंक, जिसे थिंक ट्वेंटी कहते हैं। एक थिंक ट्वेंटी, थिंक ट्वेंटी नाम का एक थिंक टैंक होता है जो सरकारों के व्यू को नहीं, एक एक्सपर्ट्स होते हैं, वो अपना व्यू देते हैं। ये काम करता है जी ट्वेंटी के साथ। 2012 से ये थिंक ट्वेंटी होता है, ये काम करता है और एक्सपर्ट्स अपने अपने व्यू देते हैं और वो जी ट्वेंटी के लिए काम करने का आधार बन जाते हैं। तो ये जो अब जी जो थिंक ट्वेंटी इंडिया प्रेसिडेंट हो गया है जी ट्वेंटी का, उस पर जो राय दी जा रही है उसके बारे में सेवन ये टास्क फोर्स बनाते हैं और टास्क फोर्स की रिकमेंडेशन जी ट्वेंटी के लिए आगे काम करने का आधार बन जाती है। तो जो सात टास्क फोर्स हैं उनके बारे में थिंक ट्वेंटी ने क्या कहा है, तो basically think twenty is a nothing but a group which becomes a advisory group for G twenty presidency. तो जो पहली टास्क फोर्स है उसके बारे में बात करते हैं। It is on macro economics, trade and livelihoods. जो पहली टास्क फोर्स है वो मैक्रो इकोनॉमिक्स पर है, ट्रेड पे है, लाइवलीहुड्स पे है। इसका रिकमेंडेशन क्या है? Has mandate to make recommendations on coordination within the G twenty to create coherence in monetary and fiscal policy, trade, investment and supply chain resilience. ये जो macro economics, trade and livelihood trade है, आपस में जितने भी ग्रुप्स हैं इनको मिलके व्यापार के सिस्टम को इंप्रूव करना पड़ेगा। G twenty has assumed the mantle as the most significant platform to forge consensus among the twenty economies of international trade policy. Basically बहुत बड़ी इकॉनमीज हैं, वर्ल्ड का मेजर व्यापार इनके हाथ में होता है। तो पहली टास्क फोर्स इनके बारे में है। दूसरी task force is about digital futures. Second task force is about, सात टास्क फोर्स बनी है। It will endeavor to build an inclusive digital public infrastructure to ensure affordability, safe access by all. It will also address issues of digital financial inclusion, skills, both integral to economic growth. यहाँ पर कैसे अफोर्डेबिलिटी बना सकते हैं डिजिटल फ्यूचर की और डिजिटल एक्सेस दे सकते हैं ताकि ये इंक्लूसिव हो जाए। तो second task force is on digital futures. Third task force, अब ये देखा गया है कि जो ओनस होता है एनवायरनमेंट को सेव करने का वो नेशन पे होता है, इंडिविजुअल को पीछे रख दिया जाता है, जबकि individual effort plays more important role in somehow mitigating the problems arising out of misuse of environmental. C O P twenty six हुई थी जिसमें प्रधानमंत्री ने life style for environment life का एक कंसेप्ट दिया था, उसमें ओनस इंडिविजुअल पे भी है, हमारे एक्शंस, हमारी चॉइसेस भी एनवायरनमेंट पे प्रेशर डालती हैं। जो तीसरा टास्क फोर्स हो जाता है वो लाइफ पे है। The recommendations of task force on life, that is life resilience and values for wellbeing, it it can play very important role. कैसे इंडिविजुअल अपने सिस्टम को चेंज करें ताकि क्लाइमेट पे असर कम पड़े और ग्रोथ जो है वो क्लीन ग्रोथ हो जाए। चौथी टास्क फोर्स है refuelling growth will be the aim of the task force on green transitions, मतलब क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन भी हो जाए और इकोनॉमिक ग्रोथ भी ना रुके, वर्ल्ड का इकोनॉमिक रिवाइवल भी हो जाए, और कैसे हम स्मार्टली क्लीन फ्यूल की तरफ। पांचवी टास्क फोर्स जो है वो ग्लोबल फाइनेंशियल ऑर्डर के ऊपर है, जिसमें जो ग्लोबल फाइनेंशियल फाइनेंसेस हैं वो अवेलेबल हों। The challenge today is to restructure institutions in accordance with the contemporary economic needs, including for infrastructure, greater access to developmental finance. जो कमज़ोर देश हैं, गरीब देश हैं, उनको डेवलपमेंटल फाइनेंस भी मिल जाए। तो ग्लोबल फाइनेंशियल आर्किटेक्चर पर अगली पांचवी टास्क फोर्स है। छठी है एक्सेलरेटिंग एसडीजी, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, 2030 तक बहुत सारे उद्देश्य बना रखे हैं हमने, कैसे उसको स्ट्रेंथन करें ताकि और डेवलपमेंट हो जाए। उसके लिए shift towards circular economy, deliberate and mindful consumption is likely to reduce waste. Waste कम से कम होना चाहिए, सर्कुलर इकोनॉमी हो, जो चीज़ वेस्टफुल होती है उनको रीयूज़ कर सकते हैं, रिसाइकिल कर सकते हैं, वो हमारे इस्तेमाल में आ सकती हैं। जैसे कि जो स्क्रैपेज पॉलिसी है, जो गुजरात में लगाई गई है, भारत सरकार ने इसको एनविसेज किया है, जिसमें जो पुराने शिप्स वगैरह होते हैं उनको हम भारत में लाकर उनसे स्क्रैपेज से निकाल सकते हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो रिसाइकिल हो सकती हैं, तो उसके बारे में है। अगला जो सातवां है task force, it is about the multilateralism 2.0, मतलब जो दुनिया का स्ट्रक्चर बन जाए, मल्टीपोलर वर्ल्ड हो जाए और उसमें जितने भी इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है, चाहे यूएनओ हो, डब्ल्यूटीओ हो, डब्ल्यूएचओ हो, सबकी रिस्ट्रक्चरिंग बहुत ज़रूरी है। डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग होनी चाहिए और जो स्टेक होल्डर्स हैं उनकी इससे बराबर होनी चाहिए, तो वर्ल्ड सिस्टम का रिस्ट्रक्चर होना बहुत ज़रूरी है। अभी की समस्याएँ इस आर्टिकल के अनुसार देखें तो जो देशों में लड़ाइयाँ हैं वो व्यापार को, ट्रेड को लेके है, टेक्नोलॉजी को लेके है, टेरिटरी को लेके है, इस पर कंटेस्टेशन चलता रहता है, उसके बारे में बोला है। तो बेसिकली ये सात जो टास्क फोर्स हैं जो थिंक टैंक ट्वेंटी ने जो बनाएगा, जिस पे काम शुरू हो गया है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं तो ये government plans to offer incentives to boost ship building industry in India. Bharat में शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री के बारे में कैसे शिप बिल्डिंग को हम भारत को एक बेस बना सकते हैं ताकि शिप्स यहाँ ज़्यादा बने, उससे कई सारे फायदे हैं। अब देखिए इसके बारे में, the India plans to offer cash subsidies, lower taxes regime, other incentives to bolster the ship building industry in India. सरकार ऐसा सोच रही है। The plans include subsidies so that 50 new vessels can be built as well as granting infrastructure status to the industry. जब किसी इंडस्ट्री को इंफ्रा स्टेटस मिल जाता है तो उसके लिए फंडिंग आसान हो जाती है, उसे सॉफ्ट लोन्स मिल जाते हैं, मतलब ईजियर इंटरेस्ट रेट होता है, लॉन्ग टेन्योर के लिए लोन्स वगैरह मिल जाते हैं, इंटरनेशनल फंडिंग भी हो जाती है। इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस मिलने से, जैसे लॉजिस्टिक्स इंडस्ट्री को इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस गवर्नमेंट ने दे दिया, डेटा सेंटर्स को दे दिया, ऐसे शिप बिल्डिंग को देने की प्लान बन रही है। जब ऐसा हो जाएगा तो इतने फाइनेंशियल इंसेंटिव्स हो जाएँगे कि शिप बिल्डिंग आसान हो जाएगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ जाएगा और लॉन्ग टर्म लोन जब मिल जाता है तो उसकी स्केलेबिलिटी भी हो जाती है, आसान हो जाता है। 1000 crore maritime development fund is likely to be established. ऐसा समझा जा रहा है कि आने वाले समय में एक 1000 करोड़ का मैरीटाइम डेवलपमेंट फंड भारत सरकार इंस्टीट्यूट कर सकती है। A government panel has told the finance ministry that local tax rules deter investment in the shipping industry in India compared to the tax regimes in Singapore, Malta, Cyprus and Panama. हमारे यहाँ का जो टैक्स सिस्टम है वो ये डिस्करेज करता है, इसलिए हमारे यहाँ शिप बिल्डिंग नहीं हो पाती है और सारी शिप्स का जो सेंटर है वो सिंगापुर है या पनामा है या माल्टा है या साइप्रस बन जाता है, जहाँ majority of the ships of the world register होती है, वहीं बनती हैं। अब cost of ship manufacturing was up to 20% lower in India compare to the Indonesia and Philippines. हमारे यहाँ जो लेबर कॉस्ट कम होती है, अदर चीज़ें भी कम है। अगर टैक्स रिजीम भी फेवरेबल हो जाएगी तो भारत की तरफ ये पलायन हो जाएगा, ये आ जाएगी चीज़ें, अट्रैक्ट हो जाएंगी। The share of domestic shipping in carrying export import cargo was less than seven percent. अब देखिए, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में शिप्स का इस्तेमाल होता है, जिसमें भारत जो हमारी डोमेस्टिक शिपिंग कंपनीज हैं उनका सिर्फ सेवन परसेंट है, मतलब 93% हम बाहर की शिप्स का इस्तेमाल करते हैं। According to industry estimates it account for just one percent of global capacity. और अगर दुनिया के लेवल पे देखें तो वर्ल्ड कैपेसिटी का सिर्फ एक परसेंट ही भारत की शिप्स कर पाती है, जबकि चाइना का शेयर ग्लोबल लेवल पर 16% हुआ करता है। और इंडियन एक्सपोर्टर्स एंड इंपोर्टर्स लगभग 100 बिलियन डॉलर यूएस डॉलर्स हम फ्रेट में खर्च करते हैं हर साल, almost double the amount three years ago, मतलब पिछले तीन साल में देखा जाए ये अमाउंट बढ़ता जा रहा है। अगर भारत में ये इंडस्ट्री डेवलप हो जाए ठीक से, शिप्स यहाँ बनने लगे, India could save at least dollar twenty five billion annually in foreign exchange if the government incentives help private companies to develop the local shipping industry. 25 billion dollar हम एनुअल बेसिस पे बचा सकते हैं अगर यहाँ पर डेवलप हो जाए। India has around 35 ship building companies. Its maritime freight industry consist of around 1500 vessels with a gross tonnage capacity of around 13 billion tons. तो शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री को लेकर एक छोटा सा आर्टिकल है। अगर भारत में होगा तो भारत का पैसा भी बचेगा, उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस देना बहुत ज़रूरी है। अभी के मुकाबले देखा जाए तो भारत में सिर्फ हमारी शिपिंग में हम सात परसेंट भारत की बनी हुई शिप्स का इस्तेमाल करते हैं, ज़्यादातर हमारी बाहर की शिप्स का इस्तेमाल करते हैं, जिससे हमारा रेवेन्यू बाहर जाता है और हम डिपेंडेंट, हमारा फॉरेन एक्सचेंज बाहर जाता है। छोटे छोटे आर्टिकल्स देख लेते हैं। Indian cooling action plan, World Bank ने एक रिपोर्ट दी है, climate investment opportunities in India cooling sector. Cooling sector को लेकर छोटा सा आर्टिकल है। 2030 तक लगभग 160 से 200 million people across the country could be expose to lethal heat waves annually. साल भर में लगभग 200 मिलियन लोग, 20 करोड़ लोग कम से कम देखा माना जा रहा है कि हीट की जो बढ़ती हुई हीट है उससे प्रॉब्लम में आ जाएंगे। 34 million people in India will face job losses due to heat related problems. लगभग इतने लोग, 34 मिलियन लोग की नौकरियां जाएंगी हीट की वजह से। फूड लॉस भी होगा और during transportation nearly 13 billion annually. मतलब वेदर it is food और हेल्थ और जॉब्स, हर पहलू पर ये जो बढ़ता हुआ टेम्परेचर है प्रॉब्लम करने वाला है। माना जा रहा है दो हज़ार सैंतीस तक the demand for cooling may be eight time, आज के मुकाबले दो हज़ार सैंतीस तक आठ गुना हमारी कूलिंग की रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी then the current levels, और 435% ग्रीन हाउस एमिशंस बढ़ जाएंगे आने वाले 15 सालों में। The report proposes a road map to support India cooling action plan investment in three sectors. अगर इसको हमें काउंटर करना है, मिटिगेट करना है, मिनिमाइज करना है, तो तीन सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। Building construction, cold chains and refrigerants. इन तीनों पे इम्प्रूवमेंट लाना पड़ेगा ताकि इस जो नेगेटिव इफेक्ट आने वाला है इसको हम काउंटर कर पाएँ। World Bank has come out with sustainable road map for cooling that has potential to reduce 300 million tons of CO2 annually by 2040। 2040 तक अगर ये प्रपोजल स्वीकार हो गया, लागू हो गया, तो 300 मिलियन टन्स CO2 हम कम कर सकते हैं। Keeping spaces cool using alternative and innovative energy efficient technologies can investment opportunity पर इतना, इतना इन्वेस्टमेंट, अ, हम करें तो इससे फ़ायदा हो सकता है। India the affordable housing programme Pradhan Mantri Awas Yojana can adopt climate responsive cooling techniques on scale. It will ensure those at the bottom of the economic ladder are not disproportionately affected by rising temperatures. प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत ऐसा बिल्डिंग स्ट्रक्चरिंग हो सकती है कि जो, जो, अ, नीचे तबके के लोग हैं उनको भी इस बढ़ती हुई हीट का प्रकोप ना झेलना पड़े। यहाँ पर एक डिस्ट्रिक्ट कूलिंग सिस्टम, अ, अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो 20 से 30% लेस पावर का इस्तेमाल होता है। District cooling technology generate chilled water in central plant. होता क्या है, एक कॉमन सेंटर पर एक पानी ठंडा किया जाता है 4-5 डिग्री सेंटीग्रेड पर, और फिर वो सर्कुलेट होता है अंडरलाइंग पाइप्स में, जिससे जो बिल्डिंग है उसमें कूलिंग आती है, उससे हीट जाती है, वो बढ़ जाता है टेम्परेचर, वापस जाता है, रिसर्कुलेट होता है। तो इंडिविजुअल कूलिंग सिस्टम्स के बजाय अगर ये कॉमन कूलिंग सिस्टम बन जाए, इससे पावर कंजम्पशन भी कम होता है, ग्रीन हाउस गैस एमिशंस भी कम होते हैं, एनवायरनमेंट पे, इकॉनमी पे, सब पे इसका पॉजिटिव इफेक्ट होता है। तो डिस्ट्रिक्ट कूलिंग सिस्टम को हम लगा सकते हैं जिसमें कॉमन कूलिंग हो जाती है, इंडिविजुअल कूलिंग एक कॉमन कूलिंग सिस्टम बना सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट कूलिंग सिस्टम भारत में जो गिफ्ट सिटी है गुजरात में 2015 में, उसमें ये चलता है। अब आप सोच रहे होंगे आई सी ए पी क्या है। I C A P ministry of environment forest climate change का 2019 में शुरू किया हुआ प्रोग्राम है, जिसके तहत इसके उद्देश्य ये है to reduce cooling demand across sectors by 20 to 25%। दो हज़ार सैंतीस अड़तीस तक जो कूलिंग की डिमांड है उसे 25% तक कम कर देंगे। पर्पस के, चाहे हम ग्रीन बिल्डिंग्स बनाएँ या अपना क्लीन एनर्जी का, अ, सिस्टम करें। Reduce refrigerant demand by 25% to 30% by this particular year. Reduce cooling energy requirements. Refrigerant की डिमांड कम करनी है, कूलिंग डिमांड कम करनी है, कूलिंग एनर्जी रिक्वायरमेंट्स कम करनी है। दो हज़ार सैंतीस अड़तीस तक कुछ उद्देश्य बना रखे हैं। Recognise cooling and related areas as thrust area for research under the national science and tech programme and training and certification of 1 lakh servicing sector technicians by this particular thing skill India mission में। तो कूलिंग बेसिकली जो कूलिंग की रिक्वायरमेंट बढ़ने वाली है, कैसे उसके बढ़ती हुई रिक्वायरमेंट के जो निगेटिव इफेक्ट हैं उनको काउंटर करने के लिए ये वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट दी है।
एक छोटी सी न्यूज़ और है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में कई राज्य बात कह रहे हैं, तो मध्य प्रदेश ने भी अपनी एक कमेटी की बात कही है कि they are going to form committee to implement uniform civil code in the state. Uniform civil code article 44 of the constitution में होता है, पार्ट 4 डीपीएसपी में होता है, जहां पर स्टेट को एंडेवर करना है कि पूरे देश में एक यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू हो जाए। ये डीपीएसपी है तो ये इम्पोज नहीं कर सकते, पर राज्य चाहे तो इसे अपने यहाँ लागू कर सकते हैं। जैसे गोवा ने लागू किया हुआ है, उत्तराखंड की एक कमेटी बनी है, उस, वो इस पर काम कर रही है, ऐसे मध्य प्रदेश भी एक कमेटी बनाने जा रहा है। So these are certain important articles of various newspapers today. Hope you enjoyed the session. Thanks a lot. Like कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.